हाँ तो दोस्तों स्वागत है मेरी एक और नहीं वीडियो में तो भाई आज मैं आपके साथ मेरी यह जो i20 डीजल है इसके 10 ऐसे फीचर्स या इसके 10 ऐसे पॉइंट जो मेरे को पर्सनली इस कार में पसंद है मैं आपके साथ वो शेयर करूँगा भाई अब यह 10 ऐसे पॉइंट्स है जो हर किसी को हो सकते है पसंद ना हो यह मेरे एक पर्सनल पर्सेप्शन है पर्सनली मेरे को पसंद है जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ हो सकते है इस वजेसे आपको यह गाड़ी अच्छी लगे हो सकते हैं आपको ना लगे मिरको पर्सनली पसंद है इसलिए मैं बता रहा हूँ तो भाई चलो हम शुरू करते हैं आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ तो भाई सबसे पहला फीचर है इसका जब लॉक अनलॉक होती है तो क्या कहते हैं यह वह साउंड करती हैं पॉपॉप देखो भाई मैं इनको दबा करूंगा एक साथ थोड़ी देर के लिए यह मैं दबा रखे दो नो एक साथ देखो भाई यह आपके इंडिकेटर तीन बर बिलिंग कोईगे अब देखो मैं अनलॉक करूंगा आई पॉप हो कितनी रिटेटिंग मैं को बहुती रिटेटिंग लगती है मैं लौक करूंगा फिर बंद होगी देखो अब अगर मैं आफ करना है मैं फिर एक दम साइलेट ठीक है चलो बढ़ते दूसरे फीचर की तरफ तो दूसरा जाएंगे headlamps और यह थोड़ी देर तक जले रहेंगे जब तक मैं गाड़ी तक नहीं पहुचूंगा अब होता है किया जैसे गाड़ी हम अंदेरे में खड़ी कर देते ना अपनी तो कभी कबार उस तक जाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो तब यह feature भाई बहुत ज्या होगा auto पे ठीक है इसको आप auto पे रखोगे आपका follow me home वाला function अच्छे से काम करेगा चलो भाई अगर हम बड़े असके तीसरे feature की तरफ तो जो मेरे को personally पसंद है चलो वो है इसके अंदर हम चलते भाई इसके अंदर अब देखो भाई अब जैसे मैं समझो गाड़ी चला रहा हो यह मैंने कर दी गाड़ी चाला लूँ ठीक है अब मेरी गाड़ी locked है इस वक्त ठीक है देखो मेरा यह वाला डौर भी लौक्ट है यह वाला डौर भी लौक्ट है अब अगर किसी और आदमी को उठके जाना है ना तो फिर क्या जाएगा है दोर मेरा तो ये वाला जो इसका फीचर है ना ड्राइवर डोर हमेशा अनलॉकड रहता है भाई ये मेरे को personally बहुत जादा पसंद है मतलब इस फीचर का बहुत ही जादा practical use लगता है मेरे को कि मेरे को बाहर बार गारी अनलॉक करने का जंजटी नहीं है, सिर्फ दूसरों के लिए unlock करना है, अगर समझो कोई किसी से मैं मिल रहा हूँ, और मैंने वो दरवाजा खोलना है, भाई क्यों खोलना है अपना वो वाला दरवाजा उनलोक करने की भाई इसके अंदर यह है, अब मैं बताता हूँ, जैसे मैंने अपनी गाड़ी कर दी बन लेकिन मेरा इस्टीरियो बंद नहीं हुआ अब बताओं भाई में कितना यूसफुल है अब जैसे स्टीरियो बंद नहीं हुआ, गाड़ी मैं कोई छोटा बच्चा वगेर है अब गाड़ी में ड्राइवर नहीं है, स्टीरियो वगेरा गाड़ी के सारी इलेक्टरिसेटी कट ओफ कर दो, तो इसने इलेक्टरिसेटी कट ओफ कर दिया है, बस इसका सिक्यूर्टी सिस्टम चालू रहेगा, ठीक है भाई, यह था इसका चौता फीचर जो मेरको पर्सनली बहुत ही जादा पसंद है, अगर मैं बात कर इसके पांच वे स्पेशल फीचर की, आपने एकसर देखा होगा, गाड़ीों में चार्जिंग की बहुत जादा दिक्कत रहती है इस गाड़ी में ऐसा नहीं है, इस गाड़ी में आपको मिलती है, फास चार्जिंग, मैं दिखाता हूँ आपको, इसमें जो पीछे का पोर्ट है न भाई, यह आपको इधर शाहिद दिख भी रहा होगा, यह देखो, यहां पर निशान भी बना हुआ है, भाई यह फास चा क्या होँ, क्योंकि यह है भाई, फास चार्जिंग है, उसके बाद यहां पर यहां पर यह एक USB केबल है, यह भी अच्छी का स्पीड से कर देती है, पर पीछे वाली से स्लो करती है, बाकि यहां पर 12 वोल्ट का सॉकेट तो गीवन ही है, अगर आपको चार्जिंग लगानी इसमें आपको आटो फोल्ड ओर विम्स देखने को मिल जाते हैं, अनलॉक करूंगा, आटो अनफोल्ड होगा, मैं लॉक अनलॉक पर आटो फोल्ड कह रहा हूँ, ना कि अंदर से, उनमें मारुतिकी गाड़ियों में अंदर से अनफोल्ड और फोल्ड का ऑप्शन रहता है मतलर रिट्रेक्टेबल और वो रहता है उनमें अंदर से, आटोमेटिक इलेक्ट्रिकली अजस्टेबल, लेकिन इसमें लॉक अनलॉक पर हो फीचर, तो मिरको परसनली इसका जो फीचर है, वो सबसे जाधा पसंद है, वहीं अगर मैं बढ़ू आपके सात्वे फीचर की त अब अपना फोन यहां रखो आराम से, और अपना चलते बनो, ठीक है, कॉइंस भी रख सकते हो, चारो दर्वाजों में दिया हुआ है, नीचे तो है इसमें, एक और चीज बताता हूँ, यह आपको स्पेस है ना, इसमें, यह आपको इधर भी मिल जाता है, भाई, पीछे थोड़ा सा, मारूती की गाड़ी, जो स्विफ्ट है, उसमें नहीं है, मेरे एक रिव्य वीडियो आई होगी, उसमें भी मैंने बताई हूँ यह चीज, तो भाई, यह होगा मेरा सेवन्थ फीचर, जो परसनली मेरे को बहुत ही जादा पसंद है, अब भाई, हम अगर बात हाला है, हाला कि यह पोलो में पहले से आता था, इसमें आप आने लगा है, कि नीचे का जंजटी नहीं है, डिगगी का बटन दे दिया है चावी में, और इसका मिल गाए, यह इंपर बटन, बस कुछ नहीं करना है, हमने गाड़ी अंदर से सेंटरली अनलॉक करनी है, और इ देखना दिहान से, मैं गाड़ी लॉक करूँगा, यह देखना हो, यह यहां से अंदर बहार हो जाता है, थोटी सी इसकी है, उस होजे से सेंटरली लॉक हो जाता है, ठीक है, यह था मेरा इसका एट्थ सबसे अच्छा फीचर जो मेरे को लगा, अब नाइन्थ फीचर, इसका कितना अच्छा सलूशन दिया है, मैं आपको बताता हूँ, मेरे को नहीं पता, और गाड़ी में आता है नहीं आता, पर पर्सनली मैंने पहली बार देखा है, ठीक है, मेरे पास जितनी गाड़ी रह चुकी है, उन में से, ठीक है भाई, अब जैसे मैं आपको दिखात पसंद है, अब अगले फीचर की तरफ हम बढ़े, तो अगला फीचर है इसका, अब जैसे मैंने गाड़ी अनलॉक कर दिया है, अब क्या होगा भाई, अगर मैं इस गाड़ी तक अप्रोच नहीं करता हूँ, शायद 30 सेकंड का टाइम रहता है, तो ये गाड़ी अपने जरूत नहीं है कि अनलॉक्ड रहेगी, कोई डर नहीं जरूत नहीं है, अगर मैंने कोई भी इसका डोर खोला नहीं है तो ये थोड़े टाइम बाद अपने आप लॉक हो जाएगी, ये देखो, होगी ना लॉक, मैंने कुछ नहीं करा, बटन नहीं दिवाया है, आटमेटि एक बाकी हैंड, अगर मैं नॉर्मल से फीचर में ये तो टॉप दस फीचर जो प्रैक्टिकल लगते हैं मेरेको, ठीक है, अब अगर मैं आपको एक नॉर्मल सा बताओं, जो बीच का इसका हैंड रस्ट है, वो भी काफी जादा यूसफूल है, और भी इसमें काफी सारी च आते हो कि मैं इसके नेगेटिव के उपर भी एक वीडियो बनाऊं, तो भाई कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और भाई वीडियो तो देख तो लेते हो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो चैनल को, बाकी आप अच्छा कासा सपोर्ट कर रहे हो, उसके लिए बहुत बहु जाना या कोई भी डाउट हो, इंस्टाग्राम पे जरूर पूछना, चलो तेहंक्यू